Hello friends, welcome back my YouTube channel A S flavour fusion. आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ चिकन। बहुत ही कम मसालों में बहुत ही टेस्टी बनकर तैयार होगा। घर में रखे हुए मसालों से ही बनाएंगे। चिकन मसाला की ग्रेवी ढाबा स्टाइल रहेगी, साथ में जो ये चिकन है बिल्कुल सॉफ्ट रहेगा। चलिए इसको बनाना शुरू करते हैं। चिकन मसाला बनाने के लिए सबसे पहले 500 ग्राम चिकन लेंगे, उसको गर्म पानी से वॉश करेंगे। वन स्पून नमक ऐड करेंगे, वन स्पून लहसुन अदरक का पेस्ट ऐड करेंगे, हाफ कप दही ऐड करेंगे, हाफ स्पून हल्दी पाउडर ऐड करेंगे, हाफ स्पून लाल मिर्च पाउडर ऐड करेंगे। इन सबको अच्छे से मिक्स कर देंगे। चिकन रेडी है, इसको 20 मिनट्स के लिए रख देंगे। चलते हैं नेक्स्ट। तीन मीडियम साइज़ के प्याज लेंगे, उनको बारीक स्लाइस कट करेंगे। चार से पाँच हरी मिर्च लेंगे, चार से पाँच काजू लेंगे, चार से पाँच बादाम की गिरी लेंगे। इनको ग्राइंड कर लेंगे। चलते हैं नेक्स्ट। हाई फ्लेम पर पैन रखेंगे, उसमें दो कप ऑयल ऐड करेंगे, उसको अच्छे से गर्म होने देंगे। अब हम गैस को मीडियम फ्लेम पर कर देंगे और चिकन के पीसेस ऐड कर देंगे। इसको हल्का सा फ्राई होने के बाद इसको पलटेंगे। पहले इसको नहीं छेड़ेंगे। जब हल्का सा ब्राउन कलर आ जाए, जब हम इसको पलट लेंगे। दूसरी साइड से भी इसको फ्राई कर लेंगे। ऐसे ही अलटते पलटते दोनों साइड से फ्राई करते जाएंगे जब तक हमारे चिकन पे ब्राउन कलर ना आ जाए। ये देखिए हमारा चिकन फ्राई हो चुका है। अब हम इसको निकाल लेंगे। सभी चिकन ऐसे ही फ्राई करेंगे। चलते हैं नेक्स्ट। ये देखिए हमारा चिकन रेडी है। ये इतने टेस्टी लगते हैं, इसको ऐसे भी सर्व कर सकते हैं। उसी ऑयल में हम कुछ खड़े मसाले ऐड करेंगे। दो छोटी इलायची, बड़ी इलायची, एक तेज़पत्ता, दो से तीन लौंग, दो से तीन काली मिर्च। इनको हल्का सा फ्राई करेंगे। अब हमने जो पेस्ट बनाया है उसको ऐड कर देंगे। इसको अच्छे से मिक्स कर देंगे। अब हम इसमें ऐड करेंगे मसाले। वन स्पून लाल मिर्च पाउडर ऐड करेंगे, हाफ स्पून कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर ऐड करेंगे, इससे इसका कलर अच्छा आता है। वन स्पून धनिया पाउडर ऐड करेंगे। इन सबको भी अच्छे से मिक्स कर देंगे। हाई फ्लेम पर पकाएंगे दो से तीन मिनट तक। ये देखिए मसालों का पानी ड्राई होने लगा है। अब हम इसमें टू स्पून भर के लहसुन अदरक का पेस्ट ऐड करेंगे। इसको अच्छे से मिक्स कर देंगे। दो से तीन मिनट तक पकाएंगे। अब हम गैस को मीडियम फ्लेम पर कर देंगे। एक कप दही ऐड करेंगे। दही हम मीडियम फ्लेम पर ऐड करेंगे क्योंकि दही फटने का डर रहता है।
इसलिए इसको अच्छे से मिक्स करेंगे। दो से तीन मिनट तक पकाएँगे। अब हम इसमें ऐड करेंगे टू स्पून भर के मलाई। क्रीम ऐड कर ले या घर की मलाई ऐड कर ले, इसको भी अच्छे से मिक्स करेंगे। इससे इसका टेस्ट दुगना हो जाता है, इसलिए ऐड कर सकते हैं, अगर ना हो तो चलेगा। ये देखिए मसाला भी अच्छे से भुन चुका है। अब हम इसमें ऐड करेंगे वन स्पून भुना हुआ ज़ीरा पाउडर, वन स्पून कसूरी मेथी ऐड करेंगे। इसको भी अच्छे से मिक्स करेंगे। अब हम इसमें ऐड करेंगे पानी। एक कप पानी ऐड कर रही हूँ, आप कम ज़्यादा ऐड कर सकते हैं।
अब हम इसमें ऐड करेंगे चिकन। चिकन के पीसेस इसको अच्छे से मसाले में मिक्स कर देंगे। इसको एक से दो मिनट तक पकाएँगे। चिकन पहले से ही हमारा सॉफ्ट है, इसलिए हमें सॉफ्ट करने की ज़रूरत नहीं है। अगर आपका ना हो तो आप इसको ज़्यादा टाइम तक पका सकते हैं। ये देखिए कितना परफेक्ट बनकर हमारा चिकन रेडी हुआ है। इतना टेस्टी, इतने मज़ेदार, झटपट से तैयार। चलिए इसको सर्व करते हैं। गाइस, अगर आपको ये रेसिपी पसंद आई है, वीडियो को लाइक और शेयर करना मत भूलिए। फिर मिलते हैं एक नई रेसिपी के साथ। अल्लाह हाफिज़।